Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ हमेशा की तरह एक नया मेकअप लुक। तो यहाँ पे मैंने कुछ ऑक्सीडाइज ज्वेलरी के साथ ये वाला मेकअप लुक किया है। इसमें जो वाइट स्वेटर के साथ ये मल्टी कलर का दुपट्टा है, हाँ ये दुपट्टा है, इसको मैंने स्वेटर के ऊपर पहना हुआ है। आप भी कोई साड़ी है कुछ भी है, आप उसको इस तरीके से मेकअप लुक के साथ कर सकते हो। और ये दुपट्टे का जो कलर है ना, इसमें ना कई सारे शेड्स हैं, मतलब एक रस्ट है, ब्लू है और peacock सा ग्रीन है। तो उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने आई मेकअप किया है। चलिए दिखाते हैं कैसे करना है, और अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। तो चलो देखो शुरुआत करेंगे हम मॉइस्चराइज़र से। तो मॉइस्चराइज़र हमेशा की तरह जो मेरा फेवरेट मॉइस्चराइज़र, जो मतलब साल भर से तो यूज़ कर रही हूँ मैं ये वाला मॉइस्चराइज़र। तो इसको मैं ना अपने पूरे फेस पे अच्छे से देख सकते हो आप कितनी अच्छी क्वांटिटी में मैंने मॉइस्चराइज़र लिया और अपने स्किन पे अच्छे से मसाज कर रही हूँ। हाँ, मसाज करना है आपको स्किन पे। आप बहुत लोग क्या करते हैं, स्किन पे मॉइस्चराइज़र लिया बस फटाफट लगाया छोड़ दिया। नहीं, ऐसे नहीं करना है आपको। अच्छे से लो मॉइस्चराइज़र और तब तक अच्छे से मसाज करो जब तक कि जो मॉइस्चराइज़र आपने लिया है ना वो आपकी स्किन तक पेनिट्रेट ना हो जाए, मतलब अंदर तक वो जाए ना। अच्छा, कुछ लोगों की स्किन पे वो दिखता है ना फ्लेकीनेस, वो इसी वजह से दिखता है कि आपने ऊपर से मॉइस्चराइज़र लगाया, अच्छे से मसाज ही नहीं किया, वो अंदर तक पेनिट्रेट नहीं कर पाता, जिस वजह से वो फ्लेकीनेस दिखता है। बीच में मैंने यहाँ पे सनस्क्रीन की क्लिप डाली थी, जो मैं सनस्क्रीन यूज़ करती हूँ मैं। तो मुझसे एक मेरी फ्रेंड ने पूछा था कि श्रद्धा तुम कौन सा सनस्क्रीन लगाती हो, इस वजह से मैंने उनके चक्करों में ये वाली क्लिप ऐड की है। ये सनस्क्रीन एस पी एफ फिफ्टी है, P A plus plus plus, और ये काया की है। तो अब चलिए प्राइमर की तरफ चलते हैं। तो प्राइमर ये Colorbar का ये मैंने अभी नया प्रोडक्ट ट्राई किया है। ये ना जैसे स्ट्रोब क्रीम नहीं होती, इल्यूमिनेटिंग सा वो ग्लो देता है, जैसे और Swiss beauty के होते हैं और मैक के स्ट्रोब क्रीम होती है ना, उस तरीके से है। देखो आपको ये ना हल्का सा गोल्डन सा वो आ, मतलब एक ल्यूमिनस सा इफ़ेक्ट आता है, मतलब शाइनी सा ग्लोई सा आपका बेस दिखता है। अच्छा, जो यहाँ पे वाइट कास्ट दिख रहा है वो सनस्क्रीन की वजह से है। हल्का सा मैंने लगाया था ना तो वो हल्का हल्का सा वाइट कास्ट लगता है, थोड़ी देर के लिए लगता है, जब वो आप मेकअप कर लेते हो तो वो उतना दिखता नहीं है। तो देखो आप ग्लो देखो, वो जो सा मैंने प्राइमर लगाया है उससे एक अच्छा सा ग्लो आ रहा है ना। अब ये जो अब ये foundation मैंने अभी ये रिसेंटली नया ट्राई किया है, ये वाला foundation भी मुझे लगा ये ना थोड़ा सा शेड लाइट है। हाँ, हल्का सा मुझे लग रहा था ये वाला जो है शेड नायका का है ये। डिस्क्रिप्शन में जितना भी है, जो जो मुझे लिंक मिलता है मैं परचेज लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप ज़रूर देख लेना वहाँ पे अगर आपको मतलब अगर आप इंटरेस्टेड हो। तो मैंने इसको डैम ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड किया तो थोड़ा सा मुझे ना ये लाइट लग रहा था, मतलब जब आ, मतलब एक थोड़ा सा मुझे ना ये शेड जो है एक मतलब एक टोन मेरे को डार्क कर जाना था, पर ये थोड़ा सा लाइट हो गया, कोई नहीं, ब्लेंड करने के बाद ये हो गया था। अब ये ना ये क्या बोलते हैं, ये LIPSTICK है, मी ऑन की LIPSTICK है, क्रीमी कप करके इसका शेड था, इसको बड़ा अच्छा सा कोरल शेड था। तो मैं इसको ना एज अ ब्लशर लगा रही हूँ अपने चीक्स पे और इसको ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करूँगी। ब्लेंड करने के बाद ना थोड़ा सा मुझे लगा ये थोड़ा सा ब्लेंड करने के बाद ये फेड हो गया था, हल्का सा मैंने एक कोट और लगाया था LIPSTICK का और अच्छे से ब्लेंड किया। बड़ा अच्छा सा कोरल सा ब्लश इफ़ेक्ट मिल गया था मुझे इस LIPSTICK के साथ। और ब्लेंड करने के बाद मेकअप को सेट करेंगे। मेकअप सेट करने के लिए मैंने यहाँ लैक्मे नाइन टू फाइव का कॉम्पैक्ट लिया है और उससे अपने आईज़ पे और हल्का हल्का पूरे फेस को सेट किया, बहुत ज़्यादा नहीं। तो सेट करने के बाद मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल करूँगी। और आईब्रोज़ के लिए अगर मेरे जैसे आपकी आईब्रोज़ है ना तो कभी भी ब्राउन अगर आपका चल जाता है तो ठीक है, अदरवाइज़ अगर आप ब्राउन और ग्रे को मिक्स करके करोगे ना तो आपका बड़ा अच्छा सा शेड बन जाता है और नेचुरल लगती हैं आपकी आईब्रोज़। तो मैंने उसको ऑफलाइन फिल कर लिया था आईब्रोज़ को अपने। उसके बाद मैंने लिया है शुगर का gel liner. अच्छा, यहाँ पे देखोगे ना दुपट्टे में कई सारे शेड्स हैं, रस्ट कलर है, यहाँ ब्लू है, ग्रीन है, तो उन, उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने ना यहाँ पे आई मेकअप करना शुरू किया। तो पहले जो है gel liner को मैंने आ, मतलब मोटा मोटा अपने अपर लैश लाइन पे अप्लाई किया है और अच्छे से। अच्छा ना मुझे ना ये वाला जो gel liner है मेरे को बड़ा पसंद आया। मैंने Maybelline का ट्राई किया, मुझे ना उतना अच्छा नहीं लगा, हालांकि ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, पर बड़ा अच्छा मतलब ये ग्लाइड होता है आपकी आईज़ पे। उसके बाद ये जो है मैंने ग्रीन सा शेड लिया है अपने eyeshadow palette में से। इसमें ना थोड़े शिमर पार्टिकल्स हैं, बहुत ज़्यादा शिमरी भी नहीं है, मैट भी नहीं है, मतलब हल्का हल्का सा दिखता है वो। इसको मैंने ना अपने फ्लैट ब्रश में लेके हल्का सा टैप कर दिया जिससे कि एक्सेस रिमूव हो जाए। अब मैं काजल के ऊपर लगाऊंगी, देखना बड़ा अच्छा peacock green सा शेड बन जाता है ये काजल के ऊपर लगाने पे। और इसका जो है जब आप काजल के ऊपर कोई आई शेडो लगाते हो ना तो आपका जो आई शेडो ना और भी ज़्यादा वाइब्रेंट लगता है और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो इस तरीके से मैंने क्या किया, ग्रीन का ग्रीन आई शेडो लिया और उसको काजल के ऊपर जस्ट अप्लाई कर देना है, कुछ नहीं करना है आपने। अगर आपके पास ग्रीन काजल ना हो तो आप ये वाला ऐसे ट्राई कर सकते हो, बड़ा अच्छा ग्रीन कलर देखो ब्लैक के ऊपर ग्रीन अप्लाई करने से मिल गया ना। अब मैंने यहाँ पे एक शेड लिया था जो कि मैंने ट्रांजिशन के लिए लिया है। इसको मैं ना अपने क्रीज लाइन पे हल्का सा ऊपर, क्रीज लाइन से हल्का सा ऊपर, मतलब क्रीज एरिया पे बस थोड़ा सा मुझे क्या करना है, हल्का सा डेप्थ बिल्डअप करनी थी, इसलिए मैंने हल्का सा लिया और उसको क्रीज पे अप्लाई कर लिया। अभी मुझे थोड़ा सा शेड मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे को डिज़ायर शेड नहीं मिला, तो मैंने हल्का सा दूसरे पैलेट में से एक रस्ट सा शेड था, देखो जैसे रस्ट है ना दुपट्टे में, उसको ध्यान में रखते हुए मैंने थोड़ा सा रस्ट शेड पिक किया और उसके ऊपर फिर से अप्लाई करके जो मिड में हल्का सा खाली खाली सा लग रहा था ना, मैंने उसके ऊपर अप्लाई करके फिर एक क्लीन ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से उसके कलर को डिफ्यूज़ करने के लिए, मतलब एक ब्लेंडिंग से अच्छे से दिखे, इस वजह से मैंने ब्रश के साथ फिर से जो है स्मूथ कर लिया सारे कलर्स को। अब जो है जो रस्ट शेड लिया था ना मैंने, उसको पेंसिल ब्रश में लेके अपने लोअर लैश लाइन पे अप्लाई कर लूँगी। इसको करने के बाद मैंने कोई काजल नहीं लगाया है यहाँ पे, मैंने बस लोअर लैश लाइन पे हल्का सा शेडो अप्लाई किया, अच्छे से ब्लेंड किया।
That's it, हमारा आई मेकअप कंप्लीट हो गया। ठीक है, इसको करने के बाद मैंने दोनों लैशेस पे ये करना है, अच्छे से कर लो। कई बार होता है ना काजल लगाने का मन नहीं करता, आप इतना भी कर लोगे ना तो आपकी, आपका जो आई मेकअप है ना वो कंप्लीट दिखता है। उसके बाद लिया है मैंने मस्कारा। अच्छा, कई बार होता है ना हमारा मस्कारा बहुत जल्दी ड्राई होता है, किस वजह से होता है पता है? हम बार बार उसको पंप जो है मतलब जो उसका वॉन्ड होता है ना, बार बार अगर आप ऊपर नीचे करोगे ना आपका मस्कारा सूख जाएगा, क्योंकि उसके अंदर आपकी जो बॉटल होती है उसके अंदर ना एयर आ जाता है। तो ये मस्कारा मेरे को साल से यूज़ कर रही हूँ मैं, अभी तक देख सकते हो बिल्कुल ड्राई नहीं हुआ। तो ऐसे करना होता है कि आपका जब मस्कारा जल्दी सूखे ना, अच्छे से मस्कारा जो है अपने अपर लैश पे और लोअर लैशेस पे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद बीच में फिर से वही गलती करी है मैंने, यहाँ पे फिर से लेंसेज लगाए हैं। क्या करूँ, पहले तो मेरे को समझ नहीं आता, बीच में फिर ऐसा होता है कि हाँ आई मेकअप करने के बाद जब तक लेंसेज ना लगाओ तब तक ऐसा लगता है जैसे कि मेकअप ही इनकम्प्लीट है, मतलब आई मेकअप इनकम्प्लीट है, आदत पड़ जाती है ना फिर वो। तो मैंने लगाया यहाँ पे I think ये कौन सा शेड है, हेज़ल, प्योर हेज, प्योर हेज़ल है ये शायद। तो मैंने लगा के हल्का सा मेरी आइज़ वाटरी हो रही थी। आप ये भी कर सकते हो, अगर आपका आई मेकअप होता है ना कई बार वाटरी हो जाता है तो आप ले लो ऐसे कॉटन बड और उसको अपने आइज़ के इनर कॉर्नर पे लगा लो, और ये ना आपके जो आँखों से पानी आ रहा है ना वो सोख कर लेता है। अब फिर से ऐसे तो ज़रूरत नहीं थी क्योंकि मेरा, मेरे आँखों से पानी नीचे मतलब मेरे फेस पे नहीं गिरा, तो मेरा मेकअप कोई स्पॉइल नहीं हुआ। फिर भी मैंने हल्का सा टचअप कर लिए लोअर लैश पे, फिर से एक बारी पेंसिल ब्रश फेर दिया था मैंने। उसके बाद करेंगे हम कॉन्टोरिंग। कॉन्टोरिंग करने के बाद जो फेस आता है ना बिल्कुल ऐसा लगता है बस कहीं से फेस पे फैट नहीं नज़र आता, बिल्कुल चीज़ल्ड सा लगने लगता है फेस, बिल्कुल शार्प सा है ना। मेरे फोरहेड पे भी हल्का हल्का सा जैसे मैंने foundation लगाया था ना, ऊपर ऊपर से वाइट लग रहा था, ऐसा लगता है जैसे अगर आप, अगर आप कंटूर नहीं करते हो ऐसा लगता है ऊपर से ना कि जैसे कोई अलग से ही कोई लेयर लगी हुई है। अगर आप कंटूर कर देते हो, आप ब्रॉन्जिंग कर देते हो ना, तो थोड़ा फेस भी ना अच्छे से देखो ऊपर से बिल्कुल नहीं पता लगता और शेप में भी आ जाता है फेस आपका। यही चीज़ें होती हैं छोटी छोटी। उसके बाद मैंने अपने नोज़ को देखो, पहले देखो कैसी लग रही है मेरी नोज़, कोई शेप नहीं लगती ना। जब हम ब्रॉन्ज़ कर देते हैं, ब्रॉन्ज़र अप्लाई कर देते हैं नोज़ पे, छोटा सा ब्रश लिया मैंने, ब्रॉन्ज़र शेड लेके अपने नोज़ को देखना, अभी ऊपर से जो है मेरी नोज़ बिल्कुल ऐसे लगेगा हाँ शार्प हो गई है, लग रहा है ना। अभी हल्का सा ब्लेंड करना भी ज़रूरी है, वरना ऐसा लगेगा कि कोई लंबी सी लकीर खींच दी है, लाइन खींच गई है, तो ब्लेंड करना बहुत ज़रूरी होता है। यही चीज़ें होती है परफेक्शन लाने के लिए। अब मैं इतने टाइम से मेकअप कर रही हूँ पर छोटी छोटी चीज़ें भी ना अभी भी सीखती रहती हूँ, मैं अपनी ही चीज़ों से सीखती रहती हूँ। फिर ये है Maybelline का master chrome highlighter, molten gold shade है, बहुत अच्छा सा है, बहुत ज़्यादा ये चंकी सा इसमें पार्टिकल बहुत अच्छा, मतलब सुना होगा आपने बहुत सारे यूट्यूबर्स से भी इसके बारे में। हाँ लिटरली बहुत अच्छा हाइलाइटर है।
अगर आप कोई बहुत ज़्यादा ऐसे हाइलाइटर नहीं पसंद की बहुत ज़्यादा वो कई बार होता है ना कि बिल्कुल लाइट पड़ने पे सटल सा ग्लो देता है ना, वैसा वाला हाइलाइटर है, बहुत अच्छा। तो इसको मैंने क्या किया, अपने हाईएस्ट पॉइंट्स पे लगा लिए। अच्छा मेरे फॉरहेड पे देखोगे ना आप छोटे छोटे से गड्ढे हैं। अगर मैं वहाँ पे हाइलाइटर लगाऊँगी ना तो मेरे जो गड्ढे हैं ना वो और ज़्यादा शो करेंगे मतलब और ज़्यादा हाईलाइट होंगे। तो आपको जहाँ पे अगर आपकी टेक्सचर्ड स्किन है, पिंपल्स है या फिर गड्ढे गुड्डे हैं ना, वहाँ आपको हाइलाइटर नहीं लगाना है, थोड़ा सा वहाँ से हट के लगा लो। क्या होता है जब आप हाइलाइटर लगा देते हो तो आपकी टेक्सचर्ड स्किन और ज़्यादा इन्हेंस हो जाती है, जो कि बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो देखो यहाँ पे मेरे छोटे छोटे गड्ढे अगर वहाँ लगा लूँगी ना तो वो इन्हेंस होने लगेगा। तो बस इससे ब्राउ बोन्स की, आइज़ के इनर कॉर्नर के, bridge of the nose, cupid bows, chin पे लगा लिया मैंने। अभी मैं लगा रही हूँ लैशेस। अच्छा कई बार क्या होता है हमारी जो लैशेस होती हैं ना वो आउटर से या इनर कॉर्नर से निकलने लगती हैं। तो आप लैशेस में ग्लू लगाने के बाद भी हल्का सा ग्लू आप अपने आउटर लैशेस पे जो लाइन होती है ना लैश लाइन, वहाँ पे ऊपर लगा लिया करो आउटर पे और इनर पे। तो ये जो है लैशेस आपकी अच्छे से फिक्स होंगी, निकलेंगी नहीं आउटर और इनर कॉर्नर की तरफ साइड से। उसके बाद मैंने मेकअप को फिक्स किया सेटिंग स्प्रे से। तो ये सब करने के बाद बारी आती है LIPSTICK की। तो यहाँ पे LIPSTICK के लिए मैंने दो शेड यूज़ करे हैं। पहला जो है नायका का है एक LIPSTICK, ये जो लगा रही हूँ मैं ना नायका की LIPSTICK है, पीची सा शेड है। उसके बाद जो मैंने यहाँ पे लगाई है रिकोड की LIPSTICK है, थोड़ा सा वाइन शेड में है, जो कि मिक्स करके अच्छा सा शेड बन गया था एट the end. तो यहाँ पे जो दोनों LIPSTICK के शेड्स हैं मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी, इनकेस अगर आप इंटरेस्टेड हो जाके चेक कर लेना। तो LIPSTICK अप्लाई किया और ये LIPSTICK जो ये दूसरी वाली लगाई है ना मैंने रिकॉर्ड की, सिर्फ आउटर पे लगाई है, जिससे कि थोड़ा ना ओम्ब्रे इफेक्ट आए। और लगाने के बाद आपको अगर आप लिक्विड LIPSTICK लगा रहे हो ना, कभी भी आप लिप्स से मत ब्लेंड करो, जैसे हम, हम करके लगाते हैं ना, मैंने एक शॉर्ट वीडियो में शेयर भी की थी अपनी यूट्यूब पे, देख लेना। तो आपको ना फिंगर से ऐसा डैप डैप करो आप तो अच्छे से ब्लेंड हो जाएगी। ब्लेंड करने के बाद देखो कितना अच्छा सा शेड बन गया था ये, है ना, जा भी रहा था मेरे उसके साथ। तो ये है complete final finish makeup look मेरा। कैसा लगा कमेंट करके बताना ज़रूर से ज़रूर, और अगर पसंद आता है तो शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना, ठीक है। मैं मिलूँगी आपसे अपनी नई वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। तो तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.